emily in paris का सीजन थ्री हाल ही में NETFLIX पर रिलीज हुआ है, जिसमें कहानी को सेकंड सीजन के बाद से ही परस्यू किया गया है, जहां एमिली को एक डिसीजन लेना होता है कि वो किसके साथ काम करेगी, सिल्वी के साथ या मैडलिन के साथ। और उसी के बाद इस सीजन में एमिली की पेरिस जर्नी को खूब टर्न्स के साथ और लाइफ के अप्स एंड डाउन्स के साथ दिखाया जाता है। तो कैसा है ये सीजन, आइए बात करते हैं। तो इस सीजन को लेकर मेरी कुछ मिक्स सी फीलिंग्स है। emily in paris का सीजन वन काफी एंटरटेनिंग और एंगेजिंग लगा, वहीं इसका सेकंड सीजन मुझे एवरेज सा लगा, लेकिन अब थर्ड सीजन फिर से एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस देकर जाता है, जहां सीजन में दस एपिसोड्स हैं, लगभग तीस मिनट के अराउंड हर एक एपिसोड है, जो एक बढ़िया हिंदी डबिंग के साथ आते हैं। सीरीज में एमिली की जर्नी के साथ साथ पेरिस के कल्चर और पेरिस की खूबसूरत नज़ारों को बखूबी दिखाया जाता है, जो बहुत बढ़िया और रियल लगते हैं। कैरेक्टर्स और उनकी परफॉर्मेंस हमेशा की तरह पसंद आती है और इस बार की स्टोरी ज्यादा कुछ नया तो नहीं लाती, लेकिन फिर भी काफी हद तक अच्छा एंटरटेन करती है। इस सीजन में लास्ट टू सीजन की तरह कहानी एमिली और उसकी जॉब के आसपास ही घूमती है, कोई बड़ा टर्न नहीं लेती, तो यही चीज थोड़ी डिसअपॉइंटिंग लगती है। बाकी सीरीज के प्रोडक्शन में कोई कमी नहीं है, म्यूजिक भी काफी डिसेंट सा एक अच्छी वाइब देकर जाता है। सीरीज में एक सिंपल सी स्टोरी को ठीक ठाक ढंग से फास्ट पेस में दिखाया जाता है, जहां कुछ जगहों पर कन्वर्सेशंस थोड़ी लंबी फील होती है। तो इन सभी चीजों के बावजूद मैं ओवरऑल बात करूं तो मैं यही कहूंगा कि तो ये सीजन ज्यादा बोर ना करते हुए ठीक ठाक टाइम पास करा देता है। बाकी आपकी सीजन के बारे में क्या राय है, जस्ट comment में बिलो। Bye bye.